किसान भाइयों, आप सभी का नमस्कार। मेरा नाम गोविंद पटेल है और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल। आज जो हम लोग 110 से लेकर 120 दिन तक की जो धान की वैरायटी है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। इससे पहले हमने जो है 110 से लेकर 120 दिन की वैरायटी वाली एक वीडियो जो है पहले से हमने डाल चुका है पार्ट वन को, तो आप Kheti ki Pathshala यूट्यूब चैनल पर जाकर उसको जो है विजिट कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसे कंपनी की जो कि 110 से 120 दिन में पक के तैयार हो जाती है। उसमें से पहले नंबर पे आती है बार का एराइज इकसठ उनतीस। ये जो इकसठ उनतीस वैरायटी है ये जो है लगातार उच्च उपज दे रही है और इस लेवल के जो अन्य जो वैरायटी है उससे आपको जो है 20 से 25 प्रतिशत अधिक उत्पादन मिलेगी। ये ये जो है 115 से 120 दिन में पक के तैयार हो जाती है और लगभग जो है 90 परसेंट से ज़्यादा इसके जो है टीलर और अनाज जो है पूरे भरते हैं। और इसमें जो है पुष्प गुच्छों में जो दाने की संख्या बताई गई है वो 275 से लेकर 300 तक। पानी की कम आवश्यकता पड़ती है और इसको जो है जैसे चावल, सब्जी, आलू, ये जो आप फसल चक्रण जैसे करना चाहते हैं तो उसमें आप इसको कर सकते हैं। इसको आप डीएसआर बुआई के लिए भी जो है उपयुक्त है। इतनी जो है इसमें गुण है। अगले नंबर पे हम लोग आते हैं एराइज का इकसठ उनतीस गोल्ड। पहले वाला गोल्ड नहीं था, अभी वाला गोल्ड है। तो देखिए मैं आपको बता दूं एराइज की जितने भी वैरायटी रहती हैं जिसमें गोल्ड जोड़ा जाता है तो वो बीएलबी के प्रति सहनशील रहती है। आपने चौंसठ चौवालीस सुना होगा, चौंसठ चौवालीस गोल्ड सुना होगा। तो चौंसठ चौवालीस गोल्ड जो है बैक्टीरियल ब्लाइट के प्रति सहनशील है। तो इसमें भी कुछ ऐसा होने वाला है, देखते हैं। ये जो है भारत का पहला बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट जो है उसके प्रति प्रतिरोधी किस्म है और ये जो है लगभग जो है अन्य किस्में उसमें 20 से 25 प्रतिशत अधिक उत्पादन देगी। 115 से 120 दिन में पक के तैयार हो जाएगी। 275 से लेकर 300 जो है दाने इसमें रहेंगे। कम पानी की आवश्यकता होगी। आलू, सब्जी वगैरह के जो फसल जगह मतलब सेम है। अगर आपके क्षेत्र में बीएलबी लगते हैं तो आप ये गोल्ड को ट्राई कर सकते हैं। अगले नंबर पे आते हैं एराइज का स्विफ्ट गोल्ड। ये जो स्विफ्ट गोल्ड है ये भी जो है बैक्टीरियल ब्लाइट के प्रति सहनशील है। अन्य वैरायटी से 20 से 25 परसेंट आपको अधिक उपज मिलेगी। 115 से 120 दिन में जो है पक के तैयार हो जाती है और साथ ही साथ ये जो है मध्यम पतला दाना इसके होते हैं। अगले नंबर पे आते हैं एराइज का एक्सप्रेस। ये जो है 105 से लेकर 110 दिन में पक के तैयार हो जाती है और इसके दाना जो है हल्के लंबे होते हैं, पानी की कम आवश्यकता पड़ती है और साथ ही साथ जो अपलैंड जो चावल क्षेत्र है वहाँ पर भी आप इसको लगा सकते हैं। मतलब कि छोटी वैरायटी है, जल्दी अगर आपको काटना है तो ये वैरायटी लगा सकते हैं। अगले नंबर पे आती है A Z six five zero eight. ये वाली वैरायटी जो है 110 से लेकर 115 दिन में जो है पक के तैयार हो जाती है। लंबा पतला इसके जो है दाने रहते हैं, खाने में अच्छा रहता है, जल्दी ये पकता है, पानी की कम आवश्यकता पड़ती है। आप इसको जो है सब्जी, आलू, गेहूँ, ये जो अन्य तो तरह रहते हैं उसमें आप फसल चक्रण के लिए आप इसको कर सकते हैं। इसके साथ एक अगले जो वैरायटी है उसके हम लोग बात कर सकते हैं वो है वी एन आर की। V N R two one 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 या फिर इक्कीस ग्यारह। ये जो वी एन आर का इक्कीस ग्यारह है ये एक सौ सौ से लेके एक सौ पाँच दिन में जो है पक के तैयार हो जाती है। इसके दाने जो है मीडियम पतले रहते हैं और जहाँ पर कम पानी गिरता है ना, वहाँ के लिए ये परफेक्ट है। साथ ही साथ इसको जो है, जो अपना आलू हुआ, तम्बाकू हुआ, ऐसे चना मटर वगैरह हुआ, तो उसके साथ आप इसको जो है क्रॉप रोटेशन भी कर सकते हैं। इसमें जो है टीलर की संख्या ज़्यादा होती है और दाने अंतिम तक भरते हैं। अगले नंबर पे वी एन आर का टू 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 या फिर बाईस बाईस बोल सकते हैं आप इसको। जो वी एन आर का बाईस बाईस है, ये भी हाइब्रिड है, एफ वन हाइब्रिड है और ये एक सौ दस से लेकर एक सौ पंद्रह दिन पक के तैयार हो जाती है। मीडियम मोटे इसके दाने होते हैं, साथ ही साथ ये गिरता नहीं है, स्ट्रॉन्ग इसके जो है तने होते हैं और इसमें टीलर की संख्या ज़्यादा होगी और दाने जो है अंतिम तक भरेंगे। अगले नंबर पे आते हैं वी एन आर का बाईस तैंतीस। ये जो वी एन आर का बाईस तैंतीस है, ये भी एक सौ पंद्रह एक सौ बीस दिन में पक के तैयार हो जाती है। ब्लास्ट के प्रति जो है ये सहनशील रहती है। साथ ही साथ इसके जो है लॉन्ग बोल्ड है, इसके जो है मतलब कि मोटा लॉन्ग लंबा दाना इसके होते हैं और इसके तने जो है स्ट्रॉन्ग रहते हैं, इसकी उत्पादन आपको ज़्यादा मिलेगी। अगले नंबर पे आती है बी एन आर का विराट। ये जो है एक सौ पंद्रह एक सौ बीस दिन में पक के तैयार हो जाती है। बी एल बी के प्रति जो है ये सहनशील वैरायटी है। लंबे और जो है लंबे इसके हल्के मोटे लंबे दाने होते हैं, खाने में आपको अच्छा रहेगा और वज़न भी आपको जो है अच्छा इसमें मिलेगा और साथ ही साथ जो है इसके तने स्ट्रॉन्ग रहते हैं, आसानी से ये गिरते नहीं हैं और 15 से 20 परसेंट तक आपको जो है जो अन्य लोकल वैरायटी है उससे आपको ज़्यादा उत्पादन मिलेगी। इतने जो आप वैरायटी देखे हैं, ये सारी वैरायटी जो है 110 120 दिन में पक के तैयार हो जाती है। इनमें से किसी भी वैरायटी को आपके हिसाब से जो है आप उसको चूज़ करके आप लगा सकते हैं। आने वाले समय हम जो है 135 दिन की वैरायटी, 140 145 दिन की वैरायटी, उसके भी बारे में जो है डिटेल वीडियो लाने वाले हैं। तो अगर आपको ये सब देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अन्य किसानों के पास शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।